नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके और हमारे YouTube channel rock star education में। मैं हूं राज। जैसा कि आप लोग को पता है कि आप लोगों ने bihar post matric scholarship के फॉर्म को भर दिया है और बहुत लोगों का जो एप्लीकेशन स्टेटस है उसमें किसी भी प्रकार का बदलाव देखने को बहुत दिनों से नहीं मिला था। फाइनली अभी अभी इसके Official website पर एक बड़ा बदलाव देखने को मिला है। जिन लोग का प्रत्येक स्टेप से वेरिफिकेशन हो चुका था, जिनका नहीं हुआ था और जो लोग फॉर्म भर के वेरिफिकेशन का इंतज़ार कर रहे थे, तो उन लोगों से मेरा नम्र निवेदन है कि आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। और साथ में यह भी बताएंगे जिन लोगों का ऑल ओवर वेरिफिकेशन हो चुका है उन लोगों का पैसा क्यों नहीं आ रहा है और कब तक आएगा। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि आज से कुछ दिन पहले S C S T caste category के जितने भी छात्र छात्राएँ थे bihar post matric scholarship academic year बाईस तेईस और तेईस चौबीस के, उन लोगों का पैसा उनके खाते में भेज दिया गया था। लेकिन ओबीसी कैंडिडेट का पैसा नहीं आता। तो आप लोगों के लिए अच्छी खबर है कि इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। मैं हरदम कोशिश यही करता हूं कि आप लोगों को सही और हम सटीक जानकारी दूं, क्योंकि इसी कारण मैं वीडियो लेट से लाता हूं। अगर मुझे डालना डालने का रहेगा वीडियो कोई भी तो मैं रोज़ कुछ ना कुछ टॉपिक पे आप लोग को वीडियो बना के दे सकता हूँ, लेकिन मैं ऐसा नहीं करता। मैं सोचता हूँ जो भी वीडियो आपको दूँ बिल्कुल परफेक्ट और प्रोवाइड करते रहूँ। चलिए अब हम बताते हैं आपको ये जो नया जानकारी है वो क्या जानकारी है। लेकिन उससे पहले एक चीज़ आपको क्लियर कर दें, जिन लोगों का जिस भी स्टेप से वेरिफिकेशन नहीं हो रहा था, क्योंकि आप लोग का हमारे व्हाट्सएप पे मैसेज आता है कि हमारा फिजिकल कमिटी पेंडिंग है, हमारा डिस्ट्रिक्ट मेकर पेंडिंग है, हमारा डिस्ट्रिक्ट चेकर पेंडिंग है, होम डिस्ट्रिक्ट कमेटी पेंडिंग है। अभी देखिए हमारे सामने एक लड़के का है जिन्होंने हमें आज ही स्क्रीनशॉट भेजा है और इनका एकेडमिक ईयर बाईस तेईस का, याद रखिएगा। देखिए आपके सामने मैं इसको जूम करके दिखाता हूँ। इनका आज से कुछ दिन पहले जो है यहाँ पे देखिए पेमेंट स्टेटस में जो है पेंडिंग देखने को मिल रहा था और इन्होंने मुझे मैसेज किया था कि सात महीने से मेरा पेंडिंग है। जैसे ही आज उन्होंने मुझे मैसेज करा है कि भैया हमारा जो है ये देखिए वेरीफाई हो चुका है। और जब इसका एप्लीकेशन स्टेटस देखें, देखिए यहाँ पे आज का अप्रूवल है कि रेडी फॉर पेमेंट देखने को मिल रहा है। और मैं बता दूं बहुत ऐसे स्टेप्स हैं जैसे कि फिजिकल कमेटी हुआ, इंस्टीट्यूट डिस्ट्रिक्ट मेकर हुआ, तो जिनका भी जहां भी जिस भी स्तर से पेंडिंग था, आप लोग को मैं बता दूं वेरिफिकेशन की प्रक्रिया को कहीं ना कहीं फिर से शुरू कर दिया गया है। हालांकि इसके लिए हमारे पास कोई पुख्ता सबूत या फिर कोई नोटिस नहीं है, लेकिन आप लोग के हिसाब से जो आप लोग हमें स्क्रीनशॉट से साझा करते हैं, भेजते हैं व्हाट्सएप के माध्यम से, तो उनके हिसाब से मुझे देखने को मिला है कि बहुत लोगों का जो है आवेदन की प्रक्रिया जो है वेरिफिकेशन की वो शुरू हो चुकी है। जिन लोगों का भी आवेदन जहां भी जिस भी स्तर से फंसा हुआ है, वेरिफिकेशन नहीं हुआ है, अब आप लोग अपना रेगुलर बेसिस पे जो है अपना स्टेटस चेक करते रहिए, क्योंकि आपका जो है वेरिफिकेशन की प्रक्रिया वो शुरू हो चुकी है। रही बात जिन लोगों का काफ़ी जो है रूरल एरिया में पड़ता है इंस्टीट्यूट या फिर कॉलेज, उन लोगों का थोड़ा सा लेट हो सकता है, लेकिन जिन लोगों का जो अर्बन में क्षेत्र में, जैसे कि जो शहरी क्षेत्र में आते हैं, उन लोगों का वेरिफिकेशन की प्रक्रिया जो है काफ़ी ज़ोरों शोरों से हो रही है। अब हम बात करते हैं इसके ऑफिशियल पोर्टल पर अभी आके दिखाते हैं हम आपको। देखिए अभी हमने एक स्टूडेंट का लॉगिन करा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये जो है लड़का का नाम सुमित है। इन भाई को बहुत बहुत धन्यवाद, ये ने अपना आज से पाँच दिन पहले ही मुझे इन्होंने अपना डाटा सेंड करा था, लेकिन हमारे पास किसी कारणवश हम नहीं बना पाए क्योंकि हम किसी में बिजी पड़ रहे थे।
हमने जब अपना इसके यूज़र आईडी पासवर्ड से मैंने लॉगिन करा, जब इस पोर्टल पर हमने आया तो देखने को मिला मुझे कि इनका एकेडमिक ईयर बाईस तेईस और तेईस चौबीस इन्होंने दोनों फॉर्म को भरा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। जहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि इनका जो है पहले यहाँ पे, जैसा कि अभी आपको मैंने एक स्क्रीनशॉट दिखाया, यहाँ पे देखिए, पहले समझिएगा कि मैं बताना क्या चाह रहा हूँ। इस लड़के का इससे पहले पेंडिंग था, फिर इस स्टेटस को बदल के देखिए पेमेंट स्टेटस में यहाँ पेंडिंग है, इसके बाद इसके स्टेटस को बदल के अब जो है रेडी फॉर पेमेंट कर दिया गया है, देख सकते हैं यहाँ पे देखिए रेडी फॉर पेमेंट है पेमेंट स्टेटस में। और अब जो नया प्रक्रिया देखने को मिल रहा है पोर्टल पर, देखिए अब देखने को मिल रहा है application has been forward forwarded to department for payment, यानी कि आपके जो है एप्लीकेशन के अपने इस आपके आवेदन को फॉरवर्ड कर दिया गया है डिपार्टमेंट के पास, जहां से आपकी आवेदन जो है आवेदन में यानी कि आपका जो पैसा है आपके खाते में भेजा जाएगा। यानी कि ये जो अभी आप देख रहे हैं application has been forwarded to department, ये नया इंक्लूड किया गया, एक नया अपडेट है इस पोर्टल पर। पहले फिर रेडी फॉर पेमेंट देखने को मिलता था या फिर सेंड टू डिपार्टमेंट ऐसा कुछ देखने को मिलता था, लेकिन ये एक नया चीज़ ऐड किया गया है, application has been forwarded to department for payment, यानी कि आपके एप्लीकेशन को यहाँ से फॉरवर्ड कर दिया गया डिपार्टमेंट को, जहाँ से आपका पेमेंट किया जाएगा। तो जो लोग भी आपका पेमेंट स्टेटस अगर पेंडिंग था या फिर रेडी फॉर पेमेंट था या फिर ready for payment send for department था, जैसा जिस भी प्रकार का आपका एप्लीकेशन स्टेटस में शो कर रहा था पेमेंट वाले में, मैं उन लोगों को बता दूं, अगर आपका application has been forwarded to यहाँ पे डिपार्टमेंट फॉर पेमेंट को देखने को मिल रहा है, इसका मतलब है कि आपका पेमेंट जल्द ही आपके खाते में भेज दिया जाएगा। रही बात ये पेमेंट कब तक आएगा, तो मैं बता दूं अभी जो है हाल में ही 2022 वाले लड़कियों का पैसा इंटर वाले का भेजा गया है। उसके बाद अब इंटर वा, अब मैट्रिक वाले का भी पैसा 21 जो है 21 सितंबर को भेजा गया है। और अब इसके बाद जो है बताया जा रहा है कि 29 सितंबर से जो है ग्रेजुएशन वाले का पेमेंट भेजा जाएगा, उसके बाद ही बिहार पोस्ट मैट्रिक वाले का पेमेंट गिरेगा। हालांकि इसका भी कोई ऐसा कोई मुझे सूत्र से पता चलता है कि क्या डेट तक इसका पेमेंट गिरेगा या फिर भेजा जाएगा, तो सबसे पहले आपको हम वीडियो के माध्यम से बताएंगे। लेकिन याद रखिएगा, जिन लोगों का application has been से forward to department for payment देखने को मिल रहा है, इन लोगों का सबसे पहले पैसा दिया जाएगा। तो आप लोग अपना रेगुलर बेसिस पे अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक करते रहिए। साथ में अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस नहीं किया कर लीजिएगा। साथ में बता देता हूँ आपको, आप लोग का एप्लीकेशन स्टेटस में क्या बता रहा है हमें कमेंट करके बताइए। साथ में आपका किस स्टेप से वेरिफिकेशन नहीं हुआ है वो भी बताइए। आपका जो भी प्रॉब्लम है आप डिटेल में मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा उसके ऊपर रेगुलर वीडियो बनाने का। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। लेकिन याद रखिएगा यही एक बड़ा अपडेट था जो कि इस पोर्टल पे देखने को मिला है। और हाँ, जो बी सी बी सी से आते हैं उन लोगों को घबराने की आवश्यकता नहीं है। उनतीस के बाद जैसे ही बी ए वाले का पेमेंट गिरेगा उसके बाद बिहार पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप का ही पैसा आपके खाते में भेजा जाएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।